आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे सवाल की जो बहुत से Web developers और coding सीखने वालों के दिमाग में है। क्या Web developers की जॉब्स खतरे में है? जैसे जैसे automation, AI और नो कोड प्लेटफॉर्म्स का यूज़ बढ़ रहा है, कई लोग सोच रहे हैं कि क्या Web developers की जॉब्स अब रिप्लेस हो रही है। तो आइए इस बात को डिटेल से समझते हैं। क्या सचमुच सब कुछ नेगेटिव है या फिर Web developers के लिए अभी भी ब्राइट फ्यूचर ही है? वीडियो में लास्ट तक बने रहें, आपको इसका आंसर मिल जाएगा। सबसे पहले बात करते हैं उस चीज़ की जो सबसे ज़्यादा चर्चा में है, automation और AI। ये टेक्नोलॉजी बहुत तेज़ी से आगे बढ़ रही है। रिसेंटली कुछ सालों से हमने गिटहब कोपायलट, चैट जीपीटी और कई दूसरे टूल्स देखे हैं जो कोड लिखने में मदद करते हैं। ये AI मॉडल को डीबग, ऑप्टिमाइज और ठीक करने में बहुत तेज़ी से काम कर सकते हैं। ये सब यही नहीं रुकता, विक्स, वेबफ्लो और स्क्वायर स्पेस जैसे टूल्स वेबसाइट बनाने को बहुत ईजी बना दे रहे हैं। अब बिना coding के भी लोग अपनी वेबसाइट्स को बना सकते हैं। तो क्या इसका मतलब ये है कि अब Web developers की ज़रूरत अब ख़त्म हो गई है? रुकिए, ऐसा नहीं है। चलिए इसे गहराई से समझते हैं। नो कोड और लो फ्लो प्लेटफॉर्म्स का यूज़ डे बाय डे बढ़ता जा रहा है, खासकर छोटे बिजनेस और उन लोगों के लिए जो सिर्फ बेसिक वेबसाइट्स बनाना चाहते हैं। इन प्लेटफॉर्म्स में पहले से बनी हुई टेम्पलेट्स और ड्रैग एंड ड्रॉप फीचर्स होते हैं, जिससे बिना coding के भी वेबसाइट बना सकते हैं। और मज़ेदार बात तो ये है कि ये प्लेटफॉर्म लगातार बेहतर होते जा रहे हैं। अगर आपको सिंपल सी ई कॉमर्स वेबसाइट, ब्लॉग या पोर्टफोलियो बनाना हो तो डेवलपर की जगह आप खुद ही कुछ ही घंटों में आप ये काम कर सकते हैं। लेकिन क्या इसका मतलब ये है कि developers की ज़रूरत अब ख़त्म हो रही है? बिल्कुल नहीं। चलिए इसे करीब से समझते हैं। ये टूल्स सिर्फ बेसिक वेबसाइट को ही अच्छे से बना सकते हैं, लेकिन जब कस्टम सॉल्यूशन, स्केलेबिलिटी और परफॉर्मेंस ऑप्टिमाइजेशन की बात आती है तो इसकी लिमिटेशन भी सामने आती है। आजकल बिजनेस को सिर्फ एक सिंपल वेबसाइट की ज़रूरत नहीं होती, उन्हें custom build solution, third party services के साथ साथ integration, e commerce capabilities, database management और सिक्योरिटी प्रोफाइल चाहिए। जैसे कि एक बड़ी कंपनी या कोई tech startup no code tools पर डिपेंड नहीं रह सकता। उन्हें strong, scalable and safe web apps की ज़रूरत होती है। यहीं पर Web developers का रोल आता है। कोई भी डायनेमिक इंटरैक्टिव वेबसाइट या फिर ऐप जो किसी भी बिजनेस की ज़रूरत को पूरा कर सके, उसे एक प्री मेड टेम्पलेट से नहीं बनाया जा सकता। इसके लिए यूजर एक्सपीरियंस की समझ, कॉम्प्लेक्स डेटाबेस, एपीआई और बैकएंड फ्रेमवर्क जैसे node dot J S, Ruby on Rails या डिजेंगो की नॉलेज होनी चाहिए। और हम स्पेशलाइज्ड स्किल्स की बात करना कैसे बोल सकते हैं? आजकल फ्रंट एंड developers जो रिएक्ट, एंगुलर या व्यूज डॉट जे एस जैसी टेक्नोलॉजी का यूज़ करते हैं, उनकी मार्केट में बहुत डिमांड है। और अगर आप फुल स्टैक डेवलपर हैं जो front end and back end दोनों काम संभाल सकते हैं, तो आपकी वैल्यू और भी ज़्यादा है। आज भी कंपनियों को ऐसे developers की ज़रूरत है जो इन कॉम्प्लेक्स सिस्टम को डिज़ाइन कर सकें। और सिक्योरिटी की बात करें तो आजकल साइबर अटैक्स बहुत बढ़ गए हैं। वेब सिक्योरिटी की इंपॉर्टेंस पहले से कहीं ज़्यादा हो गई है। कोई भी नो कोड प्लेटफॉर्म उन एडवांस सिक्योरिटी फीचर्स को प्रोवाइड नहीं कर सकता जो कंपनीज को चाहिए होती हैं। इसलिए सिक्योर coding की नॉलेज रखने वाले developers की ज़रूरत हमेशा ही बनी रहेगी। अब वापस आते हैं AI पर। इसका रोल क्या है? क्या ये developers की मदद करेगा या उनकी नौकरियां ही ले लेगा?
AI टूल जैसे गिटहब कोपायलट डेवलपर्स की प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने में बहुत बेनिफिशियल साबित हो रहा है। ये कोड लिखने के लिए, इम्प्रूवमेंट के लिए और रिपीटेटिव टास्क को ऑटोमेट करने में हेल्प करता है। लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है कि AI परफेक्ट नहीं है, ये गलतियां भी करता है। ये प्रॉब्लम को गलत समझ सकता है या अनसिक्योर्ड कोड सजेस्ट कर सकता है। तो AI कुछ काम तो ज़रूर कर सकता है, लेकिन आखिर में एक ह्यूमन डेवलपर की ज़रूरत ही होती है जो उस कोड को रिव्यू और फाइन ट्यून कर सके। यानी AI developers का रिप्लेसमेंट नहीं है, बल्कि उनके काम को आसान बनाने के लिए एक साथी है। लेकिन ये सच है कि वेब डेवलपर का रोल अब बदल गया है। दस साल पहले अगर आपको सिर्फ H T M L, C S S और थोड़ी सी जावास्क्रिप्ट आती तो आपको नौकरी मिल जाती थी, लेकिन आज की दुनिया में उम्मीदें बहुत बढ़ गई है। अब आपको नई नई टेक्नोलॉजीज, फ्रेमवर्क और टूल्स सीखते रहना होगा। ये चैलेंजिंग ज़रूर है, लेकिन उन लोगों के लिए ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है जो सीखते रहना चाहते हैं। फ्यूचर को देखने में लगता है कि Web development का एरिया और भी एक्साइटिंग होने वाला है। ए आर, वी आर और वेब थ्री जैसी टेक्निक्स के साथ Web development का स्कोप और भी बढ़ेगा। आप सोचिए, फ्यूचर में इमर्सिव वेबसाइट कौन बनाएगा, ब्लॉकचेन टेक्निक्स को वेबसाइट में कौन इंटीग्रेट करेगा, ये सब काम डेवलपर्स ही करेंगे। तो क्या वेब डेवलपर की नौकरी खतरे में है? नहीं। AI, automation और नो कोड प्लेटफॉर्म काम थोड़ा सा बदल सकते हैं, लेकिन वेब डेवलपर्स की ज़रूरत खत्म नहीं होगी। खासकर स्पेशलाइज्ड स्किल वाले डेवलपर्स की डिमांड तो बढ़ती ही जा रही है। अगर आप एक वेब डेवलपर हैं तो घबराइए मत, इसके बजाय इस नए एरा को अडॉप्ट करिए। अपॉर्चुनिटीज़ अभी भी बहुत हैं।